देखिए दोस्तों, एसएससी के द्वारा दिल्ली पुलिस ड्राइवर के जो एडमिट कार्ड हैं, यानी आपके एप्लीकेशन फॉर्म के स्टेटस हैं, वो जारी कर दिए गए हैं। जैसे ही आप एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करेंगे, यहाँ पे देखिए एडमिट कार्ड वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद सभी रीजन यहाँ पे दिए हुए हैं, उन रीजन के हिसाब से आपको अपना यूआरएल जो लिंक है उस पर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे एनआर रीजन के अभी मैं क्लिक कर रहा हूँ, क्योंकि most of candidates NR region के ही हैं, तो यहाँ पे आपको जो आपके एप्लीकेशन स्टेटस हैं या आपके एडमिट कार्ड या जो सेंटर आपका कहाँ पे आया है, किस दिन आपका एग्ज़ाम है, किस शिफ्ट के अंदर आपका एग्ज़ाम है, वो आप चेक कर पाएंगे। यहाँ पे देखिए एडमिट कार्ड वाले ऑप्शन पे जाएंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है check the status of application. इस पे जैसे क्लिक करेंगे तो आपके पास ऐसा एक पेज निकल करके आएगा जिस पे सेकंड नंबर पे आप चेक कर पाएंगे status for constable driver male in Delhi police examination 2022। इस पे जैसे क्लिक करेंगे I agree पे क्लिक करना है और सबमिट कर देना है। इस पेज का जो लिंक है वो मैं इस वीडियो के डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, आप वहां से जाकर के डायरेक्ट इस पेज पे पहुंच पाएंगे। देखिए यहाँ पे सबसे नीचे वाला सबसे इजी मॉड्यूल है, तो यहाँ पे आप अपना नाम, फादर नेम और डेट ऑफ बर्थ फिल करके और सर्च स्टेटस करेंगे तो आप अपना जो स्टेटस है एप्लीकेशन फॉर्म का या जो आपका एग्जामिनेशन कब होने वाला है वो चेक कर पाएंगे। देखिए यहाँ पे मैंने एक कैंडिडेट का चेक किया था, यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो इसका एग्जाम है वो है 21/10/2022 को, क्योंकि एक ही दिनांक है, आपको सभी को पता भी है, एक ही दिन आपका एग्जाम होने वाला है और जो शिफ्ट है वो डिफरेंट है। तो यहाँ पे देखिए एग्जाम डेट 21/10/2022, एग्जाम सिटी न्यू दिल्ली में है और शिफ्ट यहाँ पे थर्ड शिफ्ट के अंदर है, तो यानी तीन शिफ्ट तो है ही हैं, सुबह की और फिर दोपहर की और इस शाम की। एग्जाम टाइम है वो यहाँ पे दे दिया गया है पाँच से साढ़े छः बजे तक। और यहाँ पे आप अपना जो फॉर्म स्टेटस है, यानी आपका फॉर्म रिजेक्ट हुआ है, एक्सेप्ट हुआ है, वो भी चेक कर पाएंगे। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है फॉर्म एक्सेप्टेड, तो यहाँ पे फॉर्म एक्सेप्ट हो गया है, रिजेक्ट नहीं हुआ है। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कि एडमिट कार्ड जो आपके, यानी कंप्लीटली जो आपका एड्रेस है आपके एग्जामिनेशन सेंटर का, वो जारी किया जाएगा चार दिन पहले, यानी जिस दिन आपका एग्जाम है उससे चार दिन पहले आप अपना जो एडमिट कार्ड है प्रॉपरली डाउनलोड कर पाएंगे। अभी सिर्फ जो आपके एग्जामिनेशन के या एप्लीकेशन फॉर्म के जो स्टेटस हैं वो जारी किए गए हैं, तो आप चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी आप सभी के लिए। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो वीडियो को जरूर से जरूर लाइक कर देना। आगे मिलता हूं किसी लेटेस्ट अपडेशन के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए मेरे साथ। Thank you so much.